पठानकोट के सराई मुहला में आज दिल दहला देने वाला मामला सामने आया है जहां एक कल्यूगी बेटे ने बीती रात अपनी मा का कतल कर दिया बताया जा रहा है कि घर में अक्सर बेटा अपनी मा के साथ मार पिट करता था और बीती रात जगडे के दुरान रोपी साहिल ने अपनी मा को मोत के घाट उतार दिया और मोके से फरार होने के लिए आर्मी एरिया में छलांग लगा दी जहां कंटीली तारों की चपेट में आने से 25 साल का रोपी साहिल घंबीर खायल हो गया जिसे पठान कोड के सीविल एस्पताल में इलाज के लिए दाखिल करवाया गया है जहां डक्टरों दोरा घंबीर हालत को देखते हुए उसे रैफर कर दिया गया है मिली जानकारी एनुसार रोपी साहिल ने अपनी 63 वर्षिय मा की हत्या की है शेरे चारोए दाए दाए आए अंबुलेंस अले लिए कहाए दिया नहीं रैपर कारे दिया आपने लोग देखो अधर साम इसी मादर दी निया आल पार ओंधर देख देख होगी दिया ओना अधर मौर्च दी चिया है हाँ जी इसाम हो सुभा इंफर्मेशन मिली सेगी और इधर रिगार्डिंग असे आके मौका विख्या है और जड़ी डेट बोड़ी है उन्नों असे करवा दोता है सिविलों स्पटी विट्स लाके गया है और जो अक्यूजड है उन्नों भी एडमिट करवाया है और नेक् जिना ने विख्या है कि कारणा ना पता लगा है कि कारण सी जाजी है उन्ना दिया आप सेक्रेलों लड़ाई बखी जो नेक्स्ट लगई का पता है झालग एंप से उन्ना तो लगई लगई गार्ण था एंप लगई एंपन ने सब्सक्राद तो एंपन कारण बखी है आपकी गाल्पनिक सोच को उतारे आकार में और आकार सवारे वाट नमबर 11 निर नोबल्टी मॉल ममून रोड बतान को